नमस्कार दोस्तों सुवागत है आप सभी का अपना चैनल आई एंटी हिंदी टेक में इस वीडियो में हम आपको स्लाइस क्रेडिट कार्ड की बारे में बताने जा रहे हैं अब तक आप लोग स्लाइस क्रेडिट कार्ड की बारे में क्या सुने हैं क्या जानते हैं वो तो मुझे नहीं बता लेकिन इस वीडियो में आपको डिटेल के साथ बताएंगे या भी बताएंगे कि इसका एडवांटेज और डिसडवांटेज क्या है मतलब इसका फायदा और नुकसान क्या है किसको लेना चाहिए किसको नहीं लेना चाहिए क्या यहां क्रेडिट कार्ड लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए वीडियो को आंते तक और ध्यान से देखेगा यहां पर अगर कोई नहीं बताया होगा डिटेल में तो इस वीडियो में आपको बिल्कुल रंगीन सा आप देख सकते हैं इसके कुछ मुख्य फीचर्स की बारे में बात कर लेती हैं उसकी बाद इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज की बारे में भी बात करेंगे यहां पर बताया गया है कि आप टू दो परतिस्थ की कैस बैक प्रतिक ट्रांजिक आने का वैसे तो अगर बैंके की क्रेडिट कार्ड के बारे में बात करें तो आपको ज़्यादा से ज़्यादा 45 से 50 दिनों की समय मिलता है लेकिन यहां पर 3 मंथ की समय मिलता है 3 महीने तक आप इसका बिल पेमेंट बिलकुल फ्री में कर सकते हों कोई भी चार्ज एक्स्ट आन्वल चार्ज के बारे में बात करें तो आपसे किसी भी परकार की आन्वल फी नहीं लिया जाएगा कोई भी ज्वाइनिंग फी आपसे नहीं लिया जाएगा और किसी भी परकार की हीडियन चार्ज आपसे नहीं किया जाएगा जो क्रेडिट लिमिट आपको इसमें मिले गई है और मैक्सिमम यानि ज्यादा से ज्यादा दस लाग रुपया की लिमिट रखी गई है तो एक अच्छी चीजे यहाँ पर देखने को मिल रही है इसके साथ ही इनके तरब से कुछ ओफ़र्स और डिल्स जो है प्रतीक सब्ता चलाया जाते हैं जैसे एमेजोन डिजनी प प्राप्त कर सकती हो इसके साथ ही यहाँ पर यह बताया गया है कि 99.95% मर्चिंट पर पुरा मतलब कंटरी में अक्सेप्टेट है जहाँ पर विजा कार्ड एक्सेप्ट करेगा वहाँ पर यह भी करेगा सबसे कुछी की बात यहाँ पर यह है कि इसको अपलाई करने के इसे अपलाई कर सकती है तो एक अच्छी चीज़े यह है कि आपका क्रेडिट स्कोर जनरेट नहीं हुआ है या फिर नहीं है तो भी आप इसे अपलाई कर सकती है अगर इंकम नहीं है तो भी आप इसे अपलाई कर सकती है अगर आप एक श्टुडेंट है सेल्फ इंपलाइ तो आप इसे ले सकते हैं कोई दिक्कत वाली बात नहीं है तो अब तक आपको यहां पर डीटियल में पदा चल गया होगा इसका मोफाइल अप्लिकेशन है जो की प्लेश टोर पर भी आपको मिल जाएगा उसी अप्लिकेशन के मदद से आप अप्लाई करती है और पास्वुक सकते हैं रंजन बजाज founder and CEO slice बताई गई है अब चलिए इसके disadvantage की बारे में बात करते हैं और उसके बाद इसके फाइदे के बारे में भी बात करेंगे और लेना चाहिए या फिर नहीं लेना चाहिए यह मैं आपको आगे की वीडियो में बताऊंगा और अगर आप ले चु दो तीन उसके बाद चार और पांच पांच ऐसे कंपनी हैं जिनके साथ इनका partnership हो रखा है और आपको जो इसमें credit limit मिलता है basically वो एक credit line होता है इस परकार के या फिर ऐसे जो भी company होती है वो आपको credit line प्रदान करते हैं डूरेवल loan प्रदान करते हैं और आपको एक card देते ह और उस card से आप उस loan amount को इस्तमाल कर सकते हैं कहीं पर भी spend कर सकते हैं आपको यहाँ पर credit card वाली सुविधा ही मिलता है अब यहाँ पर आप जब slice credit card apply करोगे तो आपको limit 10,000 रुपया से लेकर 10,000,000 रुपया तक मिल सकता है अगर आपको यहाँ पर ज़्यादा limit मिलता है त credit limit मिला है credit limit slice के तरब से तो वहाँ पर आप अपना credit score जब check करोगे और credit score में जब credit report देखोगे तो वहाँ पर जो है आपको दो company दिखाई देगा जहाँ पर बताया जाएगा कि आप इन दोनों company से loan ले रखी हो और durable loan जो यहाँ पर आपको credit limit मिलता है वो आपको वहाँ पर अपनी से यह लोग जो है limit प्रदान कराती है इसका disadvantage यह है कि अगर आपको दो company के तरफ से credit limit मिलता है तो आपका जो credit score होता है वो down होने की chances ज़्यादा होती है जो भी आपका credit score होता है वो down होने की chances ज़्यादा होती है example के लिए मैं आपको वता दो अगर आपको 20 रुपया की जरुरत है तो आप लोग क्या करोगे कि एक से 10 रुपया लोगे और दूसरा से फिर आप 10 रुपया लोगे अगर चुकाने की बात आता है तो अगर आपके पास मात्र 10 रुपया ही है तो आप एक को तो दे दोगे लेकिन एक को नहीं दे पाओगे तो एक क्या करेगा यहां ěरो एक है आपको कम्पनी यहां पर credit score डाउन कर देगा, यानि कि डाउन करेगा तो दोनों करेगा, एक साथ मिलकर और यहां पर credit score बनाएगा, तो दोनों बनाएगा, तो इसमें downside chances जदा होती है, down यहां पर होनी की chances जदा होती है, क्योंकि यहां पर अगर आप जादा मेहनत लगता है यह आप लोगों को पता होगा यहां पर देखते ही देखते हैं थोड़ी सी दिक्कत होती है क्रेडिट स्कोर डाउन हो जाता है सिविल स्कोर डाउन हो जाता है यह तो आपको पता होगा यहां पर मैं आपको वता दू कि अगर आप किसी बैंक में ले रखा है या फिर credit card ले रखा है अगर वहाँ पर आपका credit report वो check करती हैं वहाँ पर आपको कई सारे company का यहाँ पर loan active बताता है और ज्यादा से ज्यादा वहाँ पर बताया जाता है कि आप loan ले रखे हैं income से ज्यादा loan ले रखे हैं वैसे में आपका credit card की application decline होने की chances क्योंकि bank जो है वहाँ पर आपका credit report hard checking करती है वहाँ पर सारा कुछ उनको दिखाई देता है और बिल्कुल सही सही दिखाई देता है तो यहाँ पर यह भी depend करता है कि आप जो है कौन-कौन से company से loan ले रखे हैं या फिर कौन-कौन से company से credit card ले रखे हैं अब यहाँ पर दो दो तीन वहाँ पर NVFC company सो होंगे और दो तीन loan सो होंगे तो इससे थोरा सा disadvantage होती है हाला कि जादा अगर limit दिया जाता है तब ऐसा होता है कि दो तीन NVFC company के साथ आपको मिला कर उसके बाद credit limit दिया जाता है अब यहाँ पर आपको इसके disadvantage के बारे में तो पदा चल गया होगा कि यह क्या करती हैं और किसके किसके साथ partnership करके रखे हैं और कैसे यह आप लोगों को देती हैं अब यहाँ पर फाइदे के बारे में बताती हैं देखिए अगर आपका credit score जनरेट नहीं हुआ है अगर आपका credit score नहीं है तो आप जहे है इस credit card को लेना चाहे तो ले सकती है ज आप इसे ना ले तो वेटर रहेगा आप ले भी सकते हो नहीं भी ले सकते हो लेकिन मैं अपने बारे में बताओं तो मेरा credit score अच्छा है और मैं कभी नहीं चाहूंगा कि यहाँ पर दो तीन company के द्वारा जो यहाँ पर credit card की limit दिया जाता है उस company के साथ मैं जाओं लेकिन यहाँ पर यह depend करता है कि आपको limit कितना मिला है तो यहाँ पर आप जो है इसे ले सकती हो अगर लेना चाहती हो तो आपका credit score भी बनना है start हो जाएगा और यह कोई guarantee नहीं है यहाँ पर down हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है यह आपके उपर depend करता है कि आप transactions किस परकार से करती है ठीक है जो भी credit score down होता है वो आपके ना जानकारी के वज़ा से होता है अगर आप लोग अच्छे से जानती हैं इस्तमाल करना तो फिर credit score down नहीं होगा समय पर आप payment करिए और अच्छे से इस्तमाल करिए जिस परकार से नियम वह सरती है उस परकार से आप इस्तमाल करिए तो यहाँ पर इसके advantage और disadvantage के बारे में हमने बताया फाइदा तो यह है कि आप अगर एक student भी है अगर आप income भी नहीं करती है तो आप इसे ले सकती है यहाँ पर credit limit आपको मिल सकता है यह credit card मिल सकता है इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं होगी और आपका credit score भी यहाँ पर बनना है start हो जाएगा लेकिन अगर आपका credit score पहले से बना हुआ है तो फिर आप directly bank में apply कर सकते हो बैंक से आप credit card ले सकती हो जो भी आपका income waste है वो उस अनुसार से आप ले सकती हो तो यहाँ पर अब तक आपको समझ में आ गया होगा इसके advantage और disadvantage की बारे में यहाँ पर इसका कुछ tournament condition भी है चाहो तो आप यहाँ पर read कर सकती हो इसमें reward मिलती है profile application सारा options आपको मिल जाता है faqv आप यहाँ पर इनका check कर सकती है और इनका जो है मतलब क्या क्या यहाँ पर details है वो भी आप यहाँ पर चेक कर सकती है safe और security के बारे में बात करें तो 100% safe है कोई दिक्कत वाली बात नहीं है यहाँ पर आप चाहो तो इसका इस्तमाल कर सकती हो अगर आप पहले से slice का card ले रखी हो अगर आप उसी close करवाना चाहती हो तो यहाँ पर process है इसका screenshot आप खीच कर रख लीजीगा यहाँ पर आपको एक mail send करना पड़ेगा help add.sliceit.com इस पर आपको mail send करना पड़ेगा उसके बाद क्या क्या यहाँ पर process करना है आपको पूरा अपना bill को clear कर लेना है dues नहीं रखना है और उसकी बाद आपको इनको mail send करना है और उस परकार से मतलब जिस परकार से यहाँ पर closing process है उस परकार से आप process करके अपने account को close करवा सकते हो maximum 6 महीने की समय लगती है 6 महीने में आपके credit report में account close बता दिया जाता है हाला कि इनके तरब से जो है मतलब account close कर दिया जाता है तो इसका screenshot आप खीच लीचेगा rating भी उतना खराब नहीं है प्लेश्टोर पर आप चेक करोगे तो rating भी उतना खराब नहीं है और इनके customer रधिकारी से आप बातचीत कर सकते हो संपर्क कर लेना close करवानी है तो बाकी अगर आप apply करना चाहती है तो फिर वीडियो के नीचे आप comment करके बताएगा मैं इस पर एक detail में वीडियो बना दूँगा कि कैसे आप slice का card ले सकते है apply का process किया है कैसे यहाँ पर KYC complete करना है और बाकी इनका market range आप देख सकते हो जी है दोस्तों इनका big planning है बड़ा planning है और youth के लिए खास कर इनके तरफ से बताया गया है कि average age जो है 26 साल या 26 year बताई गया है तो अगर आपको credit card चाहिए और credit card लेने के लिए अगर income नहीं है credit score नहीं है तब आप यहाँ पर slice का यहाँ card apply कर सकते हैं इस्तमाल करने के लिए और आपके पास तो credit score है ही नहीं तो down क्या होगा अगर credit score रहेगा तो down होगा न तो यहाँ पर credit score नहीं है तो credit score भी बनाने में यह मदद करेगा आपको यहाँ पर सारा कुछ free mail ला है और अप लोगों को मर्जी आप लोग लेना चाहे तो ले सकती है अगर इस पर detail में वीडियो चाहिए कैसे apply करना है कैसे limit मिलता है कैसे KYC करना है तो आप वीडियो के नीच दो तक सेयर करिएगा चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सबस्क्राइब जरूर करिएगा मिलते हैं फिर एक नए वीडियो में हमें दीजी इजाजा तब तक के लिए गुडबाई